नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राजन तिवारी और आप देख रहे हैं jyotishmantraa. आज हम बात करने वाले हैं हमारी भारत की नई शिक्षा नीति की। हाल ही में हमारे जो भारत के मानव संसाधन विकास मंत्री श्री पोखरियाल जी, उन्होंने नई शिक्षा नीति की घोषणा की है। अब ये नई शिक्षा नीति क्या है, किस प्रकार से ये हमारे शिक्षा तंत्र को या शिक्षा व्यवस्था को प्रभावित करेगी, इन सभी के बारे में आज हम चर्चा करने वाले हैं। अगर आप भी जानना चाहते हैं कि क्या है शिक्षा नीति और किस प्रकार से हमें इफेक्ट करेगी, तो आपको ये वीडियो को अंत तक जरूर देखना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, दो दिन से मैं देख रहा हूँ कि लगातार बहुत से वीडियो इसके ऊपर बन रहे हैं। इतने सारे यूट्यूब वीडियो बन चुके हैं शिक्षा नीति के ऊपर कि समझ पाना मुश्किल है कि क्या सही है क्या गलत है। तो आपको मैं एक बात बताना चाहता हूँ, मैं ये नहीं कह रहा हूँ मैं सबसे सही तरीके से बता रहा हूँ, लेकिन मैं आपको ये ज़रूर कह रहा हूँ कि आपको इसमें चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैं ये कह रहा हूँ कि आपको अपने बच्चे की शिक्षा को लेकर बिल्कुल भी चिंतित होने की ज़रूरत नहीं है। अब आप बोलोगे कि यार इतना सारा जो पड़पंच किया है, इतना सारा इन लोगों ने जो चेंज किया है और उसका असर मेरे बच्चे पे नहीं होगा, या यूँ कहे कि हमारे ऊपर उसका कोई असर नहीं होगा, हमारी शिक्षा नीति पे कोई असर नहीं होगा, ऐसा तो हो नहीं सकता। हाँ, ये ज़रूर है कि हमारी शिक्षा व्यवस्था पर इसका बहुत बड़ा असर होगा, लेकिन मैं ये कहना चाहता हूँ कि अभी आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। 2020-21 का जो एग्ज़ाम होगा इसके ऊपर इस शिक्षा नीति का कोई भी असर नहीं होने वाला है। मतलब जो बच्चे इस साल जिस भी कक्षा में पढ़ रहे हैं उनको इसी पैटर्न पर एग्ज़ाम देना पड़ेगा जिस पैटर्न पे वो अभी तक दे रहे थे। ये नहीं होगा कि आज शिक्षा नीति की घोषणा हुई है और कल से लागू हो जाएगी, ऐसा कभी पॉसिबल होता ही नहीं है। तो ये शिक्षा नीति 2022 का जो एग्ज़ाम होगा उसमें कुछ हद तक लागू हो जाएगी, पूरी तरीके से तब भी नहीं होगी, लेकिन हाँ ये कह सकते हैं कि कुछ क्लासों में या आधी क्लासों में ये शिक्षा नीति ये शिक्षा नीति लागू हो जाएगी। लेकिन अभी तो इस शिक्षा नीति का कोई भी असर आपकी पढ़ाई पर या आपके शिक्षा तंत्र पर, आप, आपकी शिक्षा व्यवस्था पर, या यूँ कहे कि आज का जो सिनारियो है, आज का जो सिलेबस है, या आप आज का जो शिक्षा का पैटर्न है, परीक्षा का पैटर्न है, इसके ऊपर कोई भी चेंज नहीं होने वाला, कोई भी असर इसके ऊपर नहीं होने वाला। तो अगर आप जिस भी कक्षा के छात्र हैं, जिस भी कक्षा में आप इस समय पढ़ रहे हैं, जिस भी क्लास में आप इस समय स्टडी कर रहे हैं, तो आपको चिंता होने करने की कोई ज़रूरत नहीं कि यार ये नई शिक्षा नीति के कारण ऐसा नहीं हो कि मेरा इस प्रकार से एग्ज़ाम की बजाय ऐसा हो जाए, ऐसा ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। जैसे एग्ज़ाम अभी तक आप दे रहे थे वैसे ही दोगे, क्योंकि सोचिए अभी जुलाई एंड होने वाला है, जुलाई एंड में शिक्षा नीति की घोषणा हुई है, अभी तो बहुत कुछ काम बाकी है, अभी तो सिर्फ कैबिनेट की मंजूरी मिली है, अभी संसद में जाना बाकी है, उसको पास होना बाकी है, बहुत टाइम लगना है।
तो अभी तो आप भूल जाइए कि इस वर्ष कोई भी इसमें कोई भी क्लॉज इसका लागू हो सकता है, कोई भी क्लॉज लागू नहीं होगा। हाँ, नेक्स्ट ईयर इसके कुछ पार्ट जरूर लागू होंगे। वैसे अगले साल भी ये पूरी तरीके से लागू नहीं हो पाएगा, यानी 2021-22 का जो एग्ज़ाम होगा उसमें भी ये 100% लागू नहीं हो पाएगा। तो बस यही जानकारी मुझे देना था कि आपको अभी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। कैसा लगा आपको ये वीडियो और इसमें दी गई जानकारी? अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे इस चैनल jyotishmantraa को सब्सक्राइब कीजिए। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नए विषय के साथ, तब तक आप रहिए खुश और मुझे दीजिए आज्ञा। जय हिंद।